अस्सलाम guys, welcome back to Rasi kitchen. I hope आप सब अच्छे और सेफ है। आज हम आप सबके सामने बनाएंगे बंगाल फेमस स्वीट डिश जो कि है patishapta. चलिए patishapta बनाना स्टार्ट करते हैं। पहले patishapta की जो घोल है वो बनाकर तैयार कर लेंगे। इसीलिए मैंने यहाँ पर एक बोल ले लिया। इसके अंदर वन कप जैसा राइस फ्लावर यानी कि चावल की आटा ले लिया। उसी मेज़रमेंट कप की हाफ कप जैसा मैदा यानी कि ऑल पर्पस फ्लावर ले लिया एंड थ्री टेबल स्पून जैसा रावा और सिमोलिना डाल दिया। Then इसके अंदर हाफ टी स्पून जैसा सॉल्ट डाल दिया एंड इन सबको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारी जो ड्राई इंग्रेडिएंट्स है बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये जो घोल है ये थोड़ा सा स्वीट होगा, इसीलिए मैंने इसके अंदर जैगरी यानी कि खजूर का गुड़ डाल देंगे एंड बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये घोल बनाने के लिए मैंने मिल्क का इस्तेमाल करेंगे, आप चाहे तो पानी भी यूज़ कर सकती है। ये उबला हुआ मिल्क है, थोड़ा सा गुनगुना मिल्क इसके अंदर डालकर एक पतला सा घोल बनाकर तैयार कर लेंगे।
ये जो घोल है।
ये थोड़ा सा कम मिठास वाला होगा और इसके अंदर जो स्टफिंग रहेगा वो ज़्यादा मिठास रहेगा। बहुत अच्छे से घोल को हम तैयार कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा दूध मिलाते जाएंगे एंड ये घोल बनाकर तैयार कर लेंगे एक स्मूथ एंड जैसे मुझे चाहिए पाटी। ये जो घोल है बहुत ज़्यादा पतला और बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं रहेगा, ये जैसी चाहिए वैसी बनाकर तैयार कर लेंगे। आप देख सकती है इसका जो घोल है बनकर तैयार हो गया। ये ऐसी कंसिस्टेंसी में रहेगी। इसको ढककर थर्टी मिनट्स के लिए छोड़ देंगे। इसी तरह पर patishapta की जो स्टफिंग और पूर होता है वो तैयार कर लेंगे। इसीलिए मैंने कोकोनट ले लिया। मार्केट से ऐसी कोकोनट मिलती है, यहाँ पर ऐसी कोकोनट मिलता है। ये बेसिकली डेसिनेटेड कोकोनट जैसे है। इसको थोड़ा सा भून लेंगे जब तक ये ब्राउन ना हो जाए, जला नहीं देंगे, भून लेंगे ब्राउन होने तक। अब देख सकती है ये बहुत अच्छे से भून चुका, थोड़ा सा ब्राउन भी हो चुका। इसी टाइम पर जैगरी डाल देंगे, क्योंकि patishapta एक स्वीट डिश है, इसके अंदर जो स्टफिंग है वो भी स्वीट रहेगा, इसीलिए मैंने और भी थोड़ा सा जैगरी डाल दिया अराउंड थ्री टेबल स्पून जैसा एंड बहुत अच्छे से मिक्स होने के लिए छोड़ देंगे। आप देख सकते हैं गाइस ये बहुत अच्छे से मिक्स हो गया। इसी टाइम पर मैंने हाफ टी स्पून जैसा इलायची और कार्डमम दे दिया एंड बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसके अंदर एक फ्लेवर ऐड हो जाए।
आप देख सकते हैं गाइस, मेरा जो स्टफिंग है वो बनकर तैयार हो गया। इसको मैंने एक साइड पर रख देंगे। Then मैंने patishapta बनाने के लिए इसका जो घोल है वो फिर से एक बार बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। Then मैंने
patishapta बनाने के लिए एक तवा ले लिया, फ्यू ड्रॉप्स ऑयल डाल दिया एंड एक आलू को काट काट कर उसको बहुत अच्छे से फैला लेंगे। आप चाहे तो ब्रश भी यूज़ कर सकती है, बट आलू से यूँ एक बहुत अच्छा फीलिंग आता है। Then मैंने बैटर इसके अंदर डाल दिया एंड स्पून की मदद से बहुत अच्छे से फैला लेंगे। आप देख सकती है बहुत अच्छे से फैल चुका। Then मैंने इसको कुक होने के लिए छोड़ देंगे। आप देख सकती है बहुत अच्छे से कुक हो गया, उसका जो कलर है वो चेंज हो गया। इसी टाइम पर मैंने जो कोकोनट की स्टफिंग तैयार करके रखी थी वो इसके अंदर बहुत अच्छे से डाल देंगे। बहुत अच्छे से डालना हो गया। Then इसको फोल्ड करना स्टार्ट कर देंगे। एक साइड से लेकर अच्छे से फोल्ड करेंगे एंड प्रेस करेंगे हाथों की हाथों की मदद से। Then और एक फोल्ड कर लेंगे एंड इसको थर्टी सेकेंड्स के लिए छोड़ देंगे ताकि बहुत अच्छे से कुक हो जाए। ये हो गया। Then मैंने इसको प्लेट में उठा लेंगे। आप देख।
इसी मैंने सारी patishapta को बनाकर तैयार कर लेंगे। आप देख सकते हैं गाइस, मेरे सारी patishapta बनकर तैयार हो गया। ये दिखने में जितना खूबसूरत है उतना ही टेस्टी बनकर तैयार हो गया। आप मेरी रेसिपी को फॉलो कर कर घर में ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए। आप खाइए, अपनों को भी खिलाइए। ये ये एक ऐसा स्वीट डिश है जो बहुत क्विक भी बन जाता है, बहुत टेस्टी भी होता है। Thanks for watching.